RASOI VIBHA KI YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर करेंगे बहुत ही मज़ेदार रेसिपी। बनाना बहुत आसान है और खाने में बहुत ही लाजवाब। तो इस रेसिपी को सीखने के लिए प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो आइए आज की रेसिपी शुरू करते हैं।
तो आज हम पपीते से बहुत ही ज़बरदस्त मिठाई बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पे पपीता से मिठाई बनाने के लिए हमने लिया है एक किलो पपीता। तो इस मिठाई बनाने के लिए हम एक किलो पपीता का इस्तेमाल नहीं करेंगे, इसमें से हम आधा ही पपीते का इस्तेमाल करेंगे। आप चाहे तो एक किलो पपीते का इस्तेमाल कर सकते हैं। लगभग हमने आधा किलो पपीते से इस मिठाई को बनाएँगे। तो चलिए सबसे पहले इसके डंठल का जो पार्ट है वो काट कर निकाल देंगे और इस पपीते को अच्छे से छील कर तैयार कर लेना है। इस मिठाई को फ्रेंड्स आप घर पर बहुत ही सस्ते में और बहुत आसान तरीके से बना सकते हैं। अगर यही मिठाई आप बाज़ार से खरीदेंगे तो बहुत महंगे दामों में मिलेंगे। तो यहाँ पे हमने पपीते को अच्छे से छीलकर तैयार कर लिया है। तो पपीते का जो अंदर का बीज वाला पार्ट है इसे भी छीलकर अच्छे से निकाल लेना है, नहीं तो मिठाई में इसका तीखापन आने लगेगा। तो इसे छीलना ज़रूरी है। अब छीलने के बाद इन्हें छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेना है इस तरीके से। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो यहाँ पे सबको काटने के बाद इन्हें पानी से अच्छे से धोकर ले लेना है। अब पपीते को मिक्सी के जार में डालकर इन्हें ग्राइंड करके इनका फाइन पेस्ट बना लेना है। तो इनमें पानी नहीं डालें, बिना पानी डाले ही इन्हें ग्राइंड करना है। तो चलिए फटाफट इन पर हम ढक्कन लगाएँगे और इन्हें ग्राइंड करके इनका फाइन पेस्ट बना लेते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए बहुत ही परफेक्ट यहाँ पे पेस्ट तैयार हो गया है पपीते का, ये देखिए। तो चलिए अब इन्हें हम साइड में रखते हैं और चलते हैं गैस की तरफ। अब यहाँ पे लिया है 500 सौ एम एल बॉईल किया हुआ दूध और ये फुल क्रीम दूध है। मैंने यहाँ पे गाय का दूध लिया है, आप यहाँ पे भैंस या पैकेट का भी दूध ले सकते हैं। अब साथ ही गैस को ऑन कर देंगे। अब दूध को लगातार चलाते हुए 10 मिनट तक इन्हें अच्छे से पका लेना है ताकि ये थोड़े से गाढ़ा हो जाए। और दूध को पकाते हुए गैस को बराबर मीडियम फ्लेम पे ही रखें ताकि दूध जो है पैन में चिपके नहीं और इन्हें लगातार चलाते रहें। तो यहाँ पे दूध को हमने 10 मिनट तक अच्छे से पका लिया है और ये थोड़े से गाढ़ा भी हो गए हैं। चलिए अब इसी के साथ इसमें ऐड करेंगे ग्राइंड किया हुआ पपीता। अब पपीते को दूध में अच्छे से मिला लेना है। मिलाने के बाद इन्हें लगातार चलाते हुए पकाना है, एक मिनट के लिए नहीं छोड़े, नहीं तो ये पैन में चिपक जाएँगे। और गैस को बराबर मीडियम फ्लेम पे रखें। तो इन्हें पकाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत ही कम समय में ये मिठाई बनके तैयार हो जाता है। तो इन्हें लगातार चलाते हुए थोड़ा सा गाढ़ा होने तक पका लें। तो ये देखिए मिठाई में जो है थोड़ा थोड़ा गाढ़ापन आना शुरू हो गया है। तो अब इसी के साथ इसमें ऐड करेंगे आधा कप मिल्क पाउडर। यहाँ पे आप एक कप मिल्क पाउडर ऐड कर सकते हैं। साथ ही ऐड करेंगे आधा कप चीनी।
चीनी और मिल्क पाउडर डालने के बाद गैस को बिल्कुल लो फ्लेम पे कर दें ताकि सारी चीज़ें इसमें अच्छे से मिल जाएँ। क्योंकि मिल्क पाउडर जो है बहुत आसानी से नहीं मिलते हैं, इसमें थोड़े थोड़े गुठलियाँ हो जाते हैं तो इसलिए इन्हें अच्छे से मिला जब सारी चीज़ें इसमें अच्छे से मिल जाएँगे तो गैस को हाई और मीडियम के बीच रखें। इस मिठाई को आप दूध के जगह खोया में भी बना सकते हैं। पहले खोए को दूध में अच्छे से मेल्ट कर ले। जब खोया अच्छे से मेल्ट हो जाए तो इसमें पपीते का पेस्ट डालकर इस तरीके से मिठाई बना लें। अब यहाँ पे लिया है एक चम्मच कस्टर्ड पाउडर, साथ ही इसमें डालेंगे दो चम्मच ठंडा दूध और सारी चीज़ों को इसमें अच्छे से मिला लें। इसमें थोड़ा सा भी लम्स वगैरह नहीं छोड़ना है और इनका अच्छा सा घोल तैयार कर लें। तो चलिए यहाँ पे हमारा कस्टर्ड पाउडर का घोल तैयार हो गया है। जब मिठाई थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए तभी इसमें कस्टर्ड पाउडर का घोल डालें। तो अब इन्हें इस तरीके से मिलाते जाएँ और यहाँ पे कस्टर्ड पाउडर का घोल थोड़ा थोड़ा करके डालते जाएँ। बिल्कुल इस तरीके से एक हाथ से मिलाते जाएँ और एक हाथ से डालते जाएँ ताकि सारी चीज़ें इसमें अच्छे से मिल जाए। कस्टर्ड पाउडर के जगह पे आप इसमें कॉर्नफ्लोर के आटे भी डाल सकते हैं इस मिठाई में थोड़े से थिकनेस लाने के लिए। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाने के बाद अब इसी के साथ इसमें ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच इलायची पाउडर। अब इन्हें भी इसमें अच्छे से मिला लें। अब गैस को हाई फ्लेम पे कर दें और इन्हें लगातार चलाते हुए 15 से 20 मिनट के लिए पका लेना है, जब तक इसमें काफ़ी थिकनेस ना आ जाए। तो यहाँ पे मिठाई काफ़ी गाढ़ी हो गई है तो अब इसी के साथ इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच देसी घी। घी से इसमें बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है, साथ ही मिठाई में काफ़ी स्मूथनेस आती है, तो घी जरूर डालें। अब इन्हें अच्छे से इसमें मिला लें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मिठाई जो है पैन को छोड़ दिया है और ये काफ़ी गाढ़ा हो गया है। तो चलिए यहाँ पे हमारी मिठाई बनके तैयार हो गई है। तो इसी के साथ हम अब गैस को बंद करते हैं। मिठाई को बहुत अच्छे से ठंडा कर लें। यहाँ पे प्लेट को हमने घी से अच्छे से ग्रीस कर दिया है। तो चलिए मिठाई को इसमें ट्रांसफ़र करते हैं और थोड़ा सा घी हाथों में भी लगा लें। उसके बाद इन्हें अच्छे से फैला लें हाथों से। इस तरीके से बिल्कुल अच्छे से चिकना कर लेना है और सबको बराबर अच्छे से फैला देना है। अब यहाँ पे हमने लिया है पिस्ता। यहाँ पे आप अपने पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट से मिठाई को गार्निश कर सकते हैं। अब यहाँ पे सारी चीज़ों को थोड़े से पलटे से दबा दें इस तरीके से। ये देखिए, बिल्कुल अच्छे से सबको दबा देना है। अब इन्हें 20 से 25 मिनट ठंडा होने के लिए छोड़ दें। अगर आपको जल्दबाजी हो तो इन्हें फ्रिज में 20-25 मिनट के लिए रख दें। तो यहाँ पे हमने मिठाई को फ्रिज में ही 20 मिनट के लिए रख दिया था और ये बहुत अच्छे से ठंडा हो गया है। तो चलिए अब मिठाई को पीसेस में काट लेते हैं। तो यहाँ पे आप अपने पसंद से मिठाई को मनचाहा शेप दे सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की हमारी रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ये आज की रेसिपी पसंद आए तो अपनी फ्रेंड्स फैमिली में शेयर ज़रूर कीजिएगा।
और चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। वीडियो को फेसबुक पेज से देख रहे हैं तो मेरे पेज को भी फॉलो ज़रूर कर दीजिएगा। ऐसे ही नए नए रेसिपी सीखने के लिए मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए यहाँ पे पपीते का बहुत ही शानदार मिठाई बनके तैयार है। है ना बनाना आसान। इस दीपावली इस मिठाई को आप ज़रूर बनाइएगा। ये खाने में बहुत स्वादिष्ट लगता है और ये बहुत हेल्दी मिठाई है। तो चलिए इसे बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। और आज की रेसिपी कैसी लगी हमें ज़रूर बताइए। जितना बनाना आसान है, खाने में उतना ही लाजवाब है। तो चलिए दीपावली स्पेशल मिठाई बनके तैयार है। वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।
रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें। वीडियो देखने के लिए थैंक यू, बाय बाय.